Hello students, welcome to Saaval classes. कैसे हो आप लोग सभी? मेरा नाम है दीपक कुमार, SAAVAL CLASSES Abohar से। ये वीडियो जो टेट की वैलिडिटी को लेकर थी, इसको मैं एक बार दोबारा आप लोगों के लिए जो है वो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमारी पहली वीडियो में स्किप हो गए थे उसको मैंने डिलीट करने के बाद ये वीडियो आपके लिए दोबारा बनाई है ताकि आपके थॉट्स में बेटर क्लैरिटी आए टेट वैलिडिटी को लेकर। सो, खबर है कि टेट की वैलिडिटी को एक्सटेंड कर कर सात साल से लाइफ टाइम किया जाएगा। अब कई स्टूडेंट्स को ये लग रहा है कि र्यूमर है, कईयों को लग रहा है कि ये रियल न्यूज है, कईयों को लग रहा है कि पता नहीं क्या होगा। इसके बारे में आज तक इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार दस जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, जब तक कि जो ऑफिशियल खबरें हैं वो सारी मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। पांच सात मिनट की ये मैक्सिमम वीडियो है, सारी को एंड तक आप लोग जरूर देखना। सो स्टूडेंट्स, न्यूज क्या है कि भारत के अंदर एक टीचर एजुकेशन को रेगुलेट करने वाली रेगुलेटरी बॉडी है जिसका नाम है N C T E, National Council for Teacher Education. Bharat में B Ed education, E T T education, जो एम एड एजुकेशन और बी एड का सिलेबस, जो ई टी टी का सिलेबस, या आप कह दो कि जो टीचर एजुकेशन की जो एक स्टैचुरी बॉडी है भारत सरकार की, वो एन सी टी ई है जो मेजर डिसीजंस लेती है। एन सी टी ई की ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपके सामने लिख दी, N C T E dot G O V dot in. जब आप इसको ओपन करोगे ऐसा होम पेज खुल जाएगा। पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना तो सबसे जो जो टॉप की न्यूज है उसमें पचासवीं मीटिंग जो इनकी हुई है सितंबर के सबसे लास्ट में, अभी जो ये पिछले महीने, उसमें डिफरेंट डिफरेंट जो एजेंडास थे उस पर डिसीजन लिए गए हैं। उनमें से एक डिसीजन टेट की वैलिडिटी को लेकर था। इसी ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने पी डी एफ डाउनलोड की, उसी पी डी एफ को मैंने स्टडी किया और स्टडी करने के बाद ये उसी पी डी एफ का स्क्रीनशॉट है, एजेंडा नंबर सात। मैं ये वीडियो दोबारा बना रहा हूं ताकि अब अपने जो थॉट है या अपने जो विचार है इस न्यूज को लेके वो क्रिस्टल क्लियर हो। एजेंडा नंबर सात में देखो क्या लिखा है, मेरे साथ पढ़ना। Consideration of the issue related to extension of validity of teacher eligibility test from seven year to life time. ठीक, इस बात को कंसीडरेशन में लाया गया है seven year to life time करने के लिए। यहां क्या लिखा हुआ है, the council, council मतलब National Council of Teacher Education, considered the agenda item and approved. N C T E ने अप्रूव कर दिया है, साफ साफ लिखा हुआ है कि एन सी टी ई ने अप्रूव कर दिया है the validity of TET certificate changing it from seven year to life time. सात साल से लाइफ टाइम होगी, इसको अप्रूव कर दिया है। This provision would have prospective effect, ये जो बदलाव होगा इसका प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। एंड एंड लगा है, एंड मतलब इसके साथ for those who have already passed out, जिन्होंने ऑलरेडी टेट को पहले से पास कर रखा है, जिनके पास टेट सर्टिफिकेट पहले से है। इसके बाद लास्ट लाइन इन्होंने लिखी है कि N C T E would take legal opinion and will act accordingly. ठीक है जी। अब एन सी टी ई की ऑफिशियल वेबसाइट पे इन्होंने अपनी पचासवीं मीटिंग में इस बात को एक्सेप्ट कर लिया है, अप्रूव कर दिया है कि टेट की वैलिडिटी को लाइफ टाइम कर दिया जाए। अब एन सी टी ई सबसे टॉप पर है, ये हम लोग जानते हैं। अब इसके बाद सवाल उठता है कि क्या CTET, स्टेट के टेस्ट, जो पंजाब टेट है, हरियाणा टेट है, क्या सर इनकी वैलिडिटी अब लाइफ टाइम होगी? तो देखो इसमें क्या होगा, एन सी टी ई ने इसको अप्रूव कर दिया है। अब ये जो इंफॉर्मेशन है या इसका जो नोटिस है वो स्टेट बॉडीज को जाएगा, वो सी बी एस ई बोर्ड को जाएगा जो CTET लेती है, और वो लोग फिर उसको अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट करेंगे। सो, अभी तक मैंने सी बी एस ई की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर चेक किया है, वहां जो है अपडेशन नहीं है। तो वो लोग जब उसको अपडेट कर देंगे तब से फिर जो है वो लागू हो जाएगा। तो मैं ये कह सकता हूं कि आज इस वक्त तो अभी ये इम्प्लीमेंट जो है वो नहीं हुआ है। ये इम्प्लीमेंट तब माना जाएगा जब उनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आएगा। इस एक बात को मुझे क्लियर करना आपके लिए जरूरी था, इसीलिए मुझे लगा कि इस वीडियो को मुझे आप लोगों के लिए दोबारा बनाना चाहिए। सो ये थी जी न्यूज़। और इससे पहले जो स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि सर हमने तीन साल पहले टेट क्लियर किया, चार साल पहले टेट क्लियर किया, क्या हमारे लिए भी ये लागू होगा? ठीक है, क्या सर ये पंजाब टेट के लिए भी लागू होगा, स्टेट टेट के लिए भी लागू होगा? थोड़ी सी वेट करो, भारत की सबसे बड़ी बॉडी एन सी टी ई ने इसको हरी झंडी दे दी है। अब जब तक स्टेट बॉडीज और सी बी एस ई बॉडीज अपनी तरफ से एक बार इसको सामने ना ले आए, निन्यानवे परसेंट तो ये लग ही रहा है कि सब कुछ इंप्लीमेंटेड ही है, बट स्टिल एक बार ऑफिशियल न्यूज़ की ओर वेट कर लो। जैसे ही इसके ऑफिशियल नोटिस हमारी स्टेट बॉडीज की वेबसाइट पे और सी बी एस ई की वेबसाइट पे आ जाएंगे, मैं आपके लिए अगली वीडियो बनाकर लाऊंगा और आप लोगों को इसकी न्यूज़ दूंगा। अब उम्मीद करता हूं कि आपके सारे डाउट्स जो है वो क्लियर हो गए होंगे। पिछली वीडियो बनाते ही मुझे एक दो स्टूडेंट्स के फोन आए तो मुझे लगा एक बार मुझे इस वीडियो को दोबारा बना देनी चाहिए आपके लिए। Thank you very much students. और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप यूट्यूब के ऊपर अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नेक्स्ट टाइम आपको ऐसी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले। और अगर आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो SAAVAL CLASSES के पेज को आप लोग लाइक करें और SAAVAL CLASSES के पेज को आप फॉलो करें ताकि नेक्स्ट टाइम सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके करियर से रिलेटेड आप लोगों को मिलती रहे। Thank you very much, bye, take care.